अस्सलाम वालेकुम, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे कीमा और matar fali। तो कीमा हमने धुल कर रख दिया था और ये हमने काटा हुआ था प्याज। तो प्याज हमने लिया था, तीन प्याज हमने ली थी मीडियम साइज़ की, और हरी मिर्च है और लाल मिर्च है, और दो तीन लौंग हमने लिया था और छोटी इलायची, एक तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा। बस इतने से ही मसाले से हम बनाएंगे कीमा, फटाफट से बन जाने वाला। तो इधर हमने रख दिया था कढ़ाई और हमने डाल दिया है प्याज इसमें, और इसमें हमने डाला था बारीक बारीक सा अदरक काट के और लहसुन भी बारीक बारीक काट कर हमने डाला था, क्योंकि इसमें कोई कोई भी पेस्ट नहीं जाएगा अदरक लहसुन का, या और कोई भी पिसे हुए मसाले भी नहीं जाएंगे। बस इतने से ही मसाले से हम बनाएंगे और ये बहुत जल्दी बन जाएगा। बहुत देखिए आप सब। तो प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हम इसमें डाल देंगे कीमा। ये कीमा हमारा एक पाव के करीब में है। तो इस कीमा को हम भून लेंगे अच्छी तरीके से और इसमें हम पानी अभी नहीं डालेंगे। तो देखिए कीमा भून चुका है। जो इसका पानी था कीमा का वो सारा जल चुका है। तो हम इसमें डाल देंगे matar fali। अब अगर आप चाहें तो ये हरी मटर आप ज़्यादा ले सकते हैं, पर हम ज़्यादा नहीं लिया हमने, क्योंकि हमारा एक पाव ही कीमा था, तो उसी के हिसाब से हमने ये हरा मटर डाला हुआ है और टमाटर हमने दो डाला हुआ है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही मज़ेदार सा बनता है। जब भी आप चाहें तो इसे चपाती के साथ या चावल के साथ खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है और ये बहुत जल्दी बन भी जाता है। तो कुकर में आप ना बनाएं, जब भी बनाइए तो कढ़ाई में बनाएं तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। माशाल्लाह खुशबू बहुत अच्छी आने लगी है इसकी। तो ये हम हमने ढक्कन खोला तो देखा कि अभी टमाटर हमारे सही से पके नहीं हैं। अभी ये टमाटर हमारे कीमा के अंदर मिल जाना चाहिए। तो इसको हम और ढककर पकाएंगे थोड़ी देर।
और मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर किसी को तीखा पसंद हो तो और डाल सकता है इसमें। हमने अपने हिसाब से डाला हुआ है। तो इसको हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए, फिर दिखाते हैं आप सबको। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से बन गया है ये और ये फटाफट से बनकर तैयार हो गया है। और देखिए टमाटर हमारा और कीमा सारा साथ ही मिक्स हो गया है। तो इसमें डाल देंगे हम हरी धनिया। अगर आप चाहें तो पुदीना भी डाल सकते हैं, पर हमने पुदीना नहीं डाला है, सिर्फ हरी धनिया ही डाली है। एकदम कम मसालों से बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना मज़ेदार सा कीमा। तो निकालते हैं ये। देखिए कैसा लगा हमारे कीमा और matar fali। मसाले वाला तो आप रोज़ खाते होंगे बराबर हमेशा, और इसको एक बार बनाकर देखें, बहुत ही अच्छा बनता है। बनाएं, खाएं और सबको खिलाएं। और अगर पसंद आए तो लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।